और कैसे हो आप लोग? क्योंकि बात आ रही है mp dte counselling की, क्योंकि काउंसलिंग में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें ऐसा लग रहा है कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया है कॉलेज के अंदर, मतलब उनकी सीट पक्की हो गई है। ऐसा होता है क्या? ऐसा संभव बिल्कुल भी नहीं हो सकता मेरे भाई। क्योंकि मैं बताने का कोशिश हमेशा रहता है, मैंने लास्ट ईयर मैंने video डाली थी, मुझे लगा शायद हो सकता है उससे आपको हेल्प मिल जाए, क्योंकि हर ये तीसरा कॉल, हर दूसरे कॉल यही कहने को, यही सुनने को मिलता है हमें कि भैया मेरे कॉलेज वालों ने बोला है कि आपको सीट मिल जाएगा। अगर कॉलेज वालों के हाथ में ही सीट देना हो, देखो जो छोटे कॉलेज है जहाँ बारहवीं बेस पे वाले बेस पे एडमिशन होता है उनकी बात अलग हो सकती है, पर जहाँ जे डबल ई वालों को एडमिशन मिलता है और कोई ये कह रहा है कि नहीं आपके तो पचास परसेंटाइल है, आपको तो ओरिएंटल मिल जा रहा है, भैया मैं दूंगा बेटा आपको, कैसे हो सकता है? आप खुद सोचो, या तो बेवकूफ़ आप बन रहे हो या तो बनने का नाटक कर रहे हो। क्योंकि देखो होना वही है जो आपके मार्क्स हैं, मतलब ओवरऑल बातें ऐसी हो जाती हैं। आप ये समझो कि आपके जो नंबर आए हैं वो जब चॉइस फिलिंग करने के बाद आपके सीट, जो सीटें मिलेंगी वो परफेक्ट कहलाएगा। क्योंकि रजिस्ट्रेशन वर्सेज एडमिशन्स है ना, मैंने एक video बना के रखा है, आप वो देख लेना, कोशिश करना, शायद हो सकता है उससे कुछ समझ में आ जाए। और दोस्तों देखो टेंटेटिव कटअप भी मैं बताने वाला हूँ, क्योंकि पाँच तारीख से आप क्या है आपके चॉइस फिलिंग स्टार्ट होने वाले हैं, किन के लिए? जेईई मेंस वालों के लिए। तो ऐसे में क्या है उनका टेंटेटिव कटअप का video जो होगा चार तारीख को मैं डालूंगा, जिससे कि चॉइस फिलिंग करने में आपको आसानी में हो। और दूसरी बात यह है कि सत्ताईस तारीख तक का डेट दिया गया है, तो ऐसा नहीं है कि भैया पाँच को स्टार्ट हुआ और अपन लाइन लगा के खड़े हो गए कि हमें तो चॉइस करना चॉइस करना, नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। दस को, आठ को, बारह को कर लो, है ना, क्योंकि सर्वर ख़त्म फेल नहीं होते हैं। अगर होता, अगर ऐसे कुछ कंडीशंस आते भी हैं लास्ट टाइम पे तो एक्स्ट्रा टाइम बढ़ा दिया जाता है, लेकिन सत्ताईस तारीख तक बहुत टाइम है, आप कभी बीच में कर लेना। और कस्टमाइज करना, क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए मैं वो भी बताऊंगा आपको। लेकिन सबसे पहले ये है कि अगर मान लो आप कॉल लगाते हो किसी मेन कॉलेज में, बड़े कॉलेज में जो एमपी का सबसे अच्छा है, वो कहते हैं कि मेरे पास पाँच कॉलेज है, मैं तो मेन में दूंगा, आप तो रजिस्ट्रेशन तो कराओ। रजिस्ट्रेशन करने का मतलब ये होता है कि अगर आपके आईडी पासवर्ड आपका अगर कोई कॉलेज जनरेट कर लेता है, मतलब ये हुआ कि पूरी ये साल भर की जो मेहनत आपकी जो काउंसलिंग की ये जो प्रोसेस है ना, इस काउंसलिंग में आपका जो मालिक है, मालिकाना हक आपके ऊपर किसका जाता है? कॉलेज का जाता है। कॉलेज उसके बाद जो चाहेगा वही करेगा। मतलब ये है कि जब वो सीट दे नहीं सकता तो आपका आईडी पासवर्ड उसके पास क्यों होगा? कम से कम ऐसा तो करो मेरे भाई कि टॉप टू बॉटम की चॉइस फिलिंग होनी चाहिए, जो कि मैं बना के रखा हूँ ऑलरेडी, फिर से इस बार बना दूंगा। टॉप टू बॉटम का बनाने के बाद आपका क्या करना है, आप उसके द्वारा चॉइस फिलिंग करो। अगर मान लो किसी के नंबर अगर पैंसठ परसेंटाइल है और, और उसे चाहिए lnct college या कोई ओरिएंटल का मेन कैंपस या एक्रोपोलिस का मेन कैंपस, मान लो नहीं मिल रहा, S G S I T S नहीं मिल रहा ना, उनके यू, उन्हें यू आई टी राजीव गांधी मिलने वाला है। लेकिन आप अगर top to bottom choice filling करते हो कि पहले नंबर पर जो सबसे अच्छा ब्रांच है उसे डाल देंगे, दूसरे नंबर पर फिर उसे डालेंगे, तीसरे नंबर पर उसे डालेंगे, जो चौथे नंबर पर जो उसके बाद स्थान आता है उसे डालेंगे, मतलब ऐसे टॉप टू बॉटम अगर आप आ जाते हो, इसे फ़ायदा किसे होने?
आपके नंबर पे जो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा वही आपको मिलेगा, ना कि अगर किसी कॉलेज वाले को अगर आप आईडी पासवर्ड देते हो, देखो नंबर आपके बिल्कुल ख़राब हो गए हैं तो बिल्कुल ये सच्चाई है, एक्सेप्ट करो कि अब जो कॉलेज आप सोच के रखे वो नहीं मिलना तो नहीं मिलना, वो बात खत्म हो गई। ऐसा नहीं कि हाँ किसी कॉलेज को कॉल लगा दिया और वो कह दिया कि मैं सीट दे दूंगा और वो कॉलेज एक्चुअली लास्ट ईयर उसके कटअप काफ़ी ऊपर गए हैं तो उनके हाथ में कुछ भी नहीं है। जिसका कटअप नीचे जाता है उनके हाथ में भी नहीं होता है, लेकिन चूंकि उस कॉलेज को लोग चॉइस नहीं करते, इस कारण से क्या होता है, आसान हो जाती है। जैसे कि मान लो टीआईटी कॉलेज है मेन कैंपस, कुछ लोग उसे चॉइस करते हैं, पहले राउंड में बहुत प्रॉब्लम आती है, कम मार्क्स वालों को नहीं मिलता वो, पर उसका फोर्थ कैंपस वो खाली जाता है, उसे कोई चॉइस नहीं करता। मतलब जो सीटें खाली जाएंगी वो तो सीएलसी में कॉलेज आपको दे देगा, पर खाली जानी भी तो चाहिए। आप खुद सोचो ना, जिस बच्चों का मार्क्स सेवेंटी आया इस बार किसी को ओरिएंटल में सीएस मिल रहा है, वो छोड़ेगा क्या? क्यों छोड़ेगा यार? तो जब आपके अगर सिक्सटी टू और फिफ्टी है या फिफ्टी फाइव है और आप सोच रहे हो कि नहीं मुझे तो ये कॉलेज वाले सीट दे देंगे, नहीं देंगे मेरे भाई। उनका मेन कैंपस फेमस है जिसके लिए आप कॉल लगा रहे हो, लेकिन उनके सेकंड थर्ड फोर्थ कैंपस उनके पास ऐसे पड़े हैं जिसके लिए कोई कॉल नहीं लगाता उनको, तो वो कैसे भरेंगे भाई? प्रॉपर्टी उनका है, उसे कॉलेज चलाना है तो बच्चे तो होने चाहिए, या तो सही बोल के या गलत बोल के, वो उनकी स्किल है। तो आपको ध्यान रखो ना, कितना कैसे समझाऊँ मुझे नहीं समझ में आता। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को समझाने का, शायद मतलब हो सकता है मेरे में कुछ कमी हो। हालांकि टेंटेटिव video, टेंटेटिव कटअप की जो बात आएगी, अगर हंड्रेड हंड्रेड लाइक्स हो जाते हैं मेरे इस वीडियो के तो बिल्कुल मैं बना दूंगा। क्योंकि क्या है कि आप लोग वीडियो देखते हो, व्यू जाता है, पसंद शायद नहीं आता, तो कोई दिक्कत नहीं, कमेंट करके बताओ भैया आपने यहाँ गलत कहा है, ठीक है। लेकिन जिनके जिन बारहवीं क्लास वाले हैं, जिनके लो जेड वाली परसेंटाइल है, आप ये ध्यान रखना कि आपके लिए वो कॉलेज ही होने हैं, है ना, जो आपको मिलने हैं। ड्रीम कॉलेज गया हाथ से तो छोड़ो, अब इस प्रॉमिस के साथ छोड़ो कि आगे जो हम करेंगे वो बहुत बढ़िया करेंगे। क्लास में अगर टॉप पोजीशन पर रहेंगे तो वही कॉलेज आपको प्लेसमेंट ला के देगा। बहुत ज़्यादा परेशान होना तो मुझे कॉल लगाना, नंबर डिस्क्रिप्शन में जो WhatsApp नंबर है वही उसी पर कॉल भी होते हैं, ठीक है। Thank you so much दोस्तों, ऐसे जुड़े रहें, ऐसे बने रहें, फिर भी कुछ लगे तो बताना। Thank you.